प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
सभी भाई बहनों को प्रभु के नाम में
हम्म।
आ, मेरा नमस्कार और अभिनंदन। पिछले कई हफ्तों से मैं ये बात याद दिलाता आया हूँ कि यदि माँ-बाप अपने बच्चों को प्रभु का वचन सिखाने में लापरवाही करेंगे तो बच्चे निश्चित रूप से बर्बाद हो जाएँगे। आप पूछेंगे कि तो प्रभु का वचन यदि सिखाएँगे तो बर्बाद होने से बचेंगे क्या? प्रभु का वचन यदि आप क्रमबद्ध तरीके से सिखाते हैं तो भी कुछ बच्चे प्रभु का रास्ता छोड़कर चले जाएँगे, लेकिन आप कतई किसी भी तरह से प्रभु का वचन नहीं सिखाएँगे तो बच्चों का बर्बाद होना जो है वो शत प्रतिशत गारंटी है। जब तक हम इस संसार में हैं, चाहे कुछ भी करें, थोड़ा सा रिस्क तो रहता है, खासकर मनुष्य के पाप स्वभाव के कारण। लेकिन यदि आप बच्चों को प्रभु का वचन बिल्कुल ना सिखाएँ तो कतई कोई रिस्क नहीं, सबके सब बर्बाद हो जाएँगे। इस पृष्ठभूमि से लेकर हमने काफी आगे प्रभु के वचन को देखा था कि यदि बाप या मां लापरवाह हैं तो बच्चे निश्चित रूप से बर्बाद हो जाएँगे। इसके बाद मैंने आपको ये बात याद दिलाई थी कि बच्चों को, बच्चों के लिए वो जब मां के पेट में है तभी से प्रार्थना, गाना सब आरंभ करें। बच्चा जब पैदा हो जाता है तब उसको शब्द भंडार दें, जितना अधिक से अधिक शब्द भंडार दें। अलग-अलग बच्चों की कैपेसिटी अलग है, जितनी आपके बच्चे की कैपेसिटी है उतना शब्द भंडार उसको दें, जिससे कि जब वो बड़ा हो जाए तो हर विषय को सही रीति से, युक्ति संगत तरीके से उसका विश्लेषण कर सके।
इसके साथ साथ प्रभु के वचन के पद सिखाइए। आखिरी बात जो मैंने आपको बताई थी वो ये है कि प्रभु के वचन की कहानियाँ सुनाइए। आप कहेंगे, ब्रदर, मैंने तो अपने बच्चों को प्रभु के वचन की बड़ी कहानियाँ सुनाई है। क्या खाक कहानी सुनाई है? हम में से ज़्यादातर लोग जब बच्चों को कहानी सुनाते हैं तो बस यांत्रिक तौर पर सुना दिया, बस कहानी खत्म, खाना हजम, ये हमारा या पैसा हजम, ये हमारा हिसाब है। आदम हव्वा के बारे में जब हम प्रभु के वचन से सिखाते अपने बच्चों को, एक था आदम, एक थी हव्वा, एक था पेड़ और एक था शैतान। और शैतान ने सांप के रूप में आकर कहा कि खा ले बिटिया, खा ले, और उसने खा लिया। और उसके बाद दोनों जो है नंग धड़ंग हो गए और उन्होंने जो है आ, कपड़े से लंगोट बना लिए और परमेश्वर ने आके उनको कुछ और अच्छे क्वालिटी का लंगोट दे दिया। फिनिश्ड। इससे आगे कुछ आपने अपने बच्चे को इस कहानी के बारे में बताया है क्या? पहली बात, ये कहानी नहीं है, ये चरित्र है। इसलिए बच्चे के सामने बार बार कहानी शब्द बोलने के बदले उसको याद दिलाएँ कि एक चरित्र कथा है। एक चरित्र को कथा के रूप में बेटा तुम्हारे सामने बता रहा हूँ, लेकिन ये एक वास्तविक घटना है। हो गया क्या? नहीं। आदम और हव्वा के जीवन को जब आप अपने बच्चों को बताते हैं, यदि सही रीति से बच्चों को सिर्फ़ आदम हव्वा की कहानी सुनानी है तो कम से कम दो तीन घंटे चाहिए। आप कहेंगे कि शास्त्री सर आज आप कुछ बहकी बहकी बात कर रहे हैं। मैं बहक रहा हूँ या नहीं रहा हूँ, लेकिन एक बात मैं याद दिला दूँ कि मैं जो कह रहा हूँ ये अक्षरशः सत्य है, और इसलिए आज का संदेश जरा ध्यान से सुने। मेरे एक और मित्र है, मैं अक्सर जो है सर पीट लेता था, वो बच्चों को कहानी सुना था। एक था डुकरा, उसने बनाई बड़ी नाव, जल प्रलय से बच गए। उसके बाद डुकरा शराब पी के नंगा हो गया और उसके बेटों ने देखा तो उसको कवर कर दिया। एक ने जो है देख के उसका मज़ाक उड़ाया, उसको शाप दे दिया, फिनिश्ड। ये है क्या नूह के कहानी का सारांश? प्रभु के वचन में हर चरित्र कथा के पीछे छुपे हुए आत्मिक सत्य हैं। आप इस तरह से यांत्रिक रूप से अपने बच्चे को प्रभु के वचन की चरित्र कथाएँ सुनाएँगे तो उसके पीछे छुपा हुआ आत्मिक सच सत्य वो कहाँ से सीखेगा?
प्रभु यीशु ने उपमाओं के रूप में कई कहानियाँ सुनाई थी, जैसे खोई हुई भेड़ की कहानी, उड़ाऊ पुत्र की कहानी। बस हम तो बच्चों को सुना देते हैं, एक था धनी आदमी, दो लौंडे थे, उसमें से छोटा वाला नालायक था, उसने कहा पापा मेरा पैसा मुझे दे दीजिए, पापा ने पैसा दे दिया, उसने जाके अपने से भी ज्यादा नालायकों के साथ पूरा पैसा खर्च कर दिया। उसके बाद रोते गाते घर आया और पापा ने उसको वापस ले लिया। बड़ा वाला जो है वो नाराज हो गया, फिनिश्ड। ये है क्या? प्रभु ने ये जो उपमा दी थी या ये जो कहानी सुनाई थी, नैतिक कथा या आत्मिक कथा, उसका पाठ यहाँ खत्म हो जाता है क्या? हम में से हर माँ बाप को, हर संडे स्कूल टीचर को और हर बाइबल टीचर को प्रभु के सामने ये बात आज मान लेनी चाहिए कि प्रभु, आपके वचन में जो चरित्र कथाएँ हैं, आपके वचन में प्रभु यीशु के द्वारा सुनाई गई जो कहानियाँ हैं, उसके अलावा और भी कई लोगों ने इस तरह की कहानी सुनाई थी, जैसे नाथान ने दाऊद को कहानी सुनाई थी। हे प्रभु, इन सब कहानियों के पीछे कुछ प्रभु के वचन के मूल उपदेश छुपे हुए हैं, कुछ शाश्वत सत्य छुपे हुए हैं, कुछ प्रायोगिक सत्य छुपे हुए हैं। हे प्रभु, मेरी मदद कीजिए कि इन शाश्वत और प्रायोगिक सत्यों को पहचान कर मैं अपने बच्चों को बता सकूँ। हम खुद नहीं पहचानेंगे तो बच्चों को क्या बताएँगे? अंधा अंधे को रास्ता दिखाएगा, हम भी गड्ढे में गिरेंगे, बच्चा भी गड्ढे में गिरेगा। लेकिन इन शाश्वत सच्चाइयों को यदि हम बच्चे को कहानी सुनाने से पहले पहचानना चाहते हैं, तो वही मैं जो पुराना गीत अलाप रहा हूँ, जब से मैं हिंदी में मैंने क्लास आरंभ किया तब से एक गीत अलापता रहता हूँ, एक बाइबल, एक डायरी, एक पेन हमेशा आपके साथ होना चाहिए, जिससे प्रभु के वचन से पवित्र आत्मा आपको जो प्रकाश देते हैं उस प्रकाश को नोट कर लें। आप कहेंगे कि दो चार बार डायरी लेके बैठे थे, कोई प्रकाश नहीं मिला, तो उसके बाद मैं लेके नहीं बैठता। ये हुई ना बात। दुनिया भर के जो उल्टे सीधे काम हैं उनको सीखने के लिए हफ्तों और महीनों हम समर्पित कर देते हैं। प्रभु के वचन को सीखने के लिए और पवित्र आत्मा के प्रकाश को पाने के लिए चार दिन इंतजार करना हमारे लिए मुश्किल है। यह आदत बदलनी पड़ेगी।
प्रभु के वचन से प्रकाश एकदम से नहीं मिलता है। जीवन में हर चीज के लिए अनुशासन की जरूरत है। प्रभु के वचन से पवित्र आत्मा की अगुवाई द्वारा प्रकाश पाने के लिए भी अनुशासन की जरूरत है। वचन को लेकर बैठिए, प्रार्थना के, प्रार्थना पूर्वक वचन पढ़िए, पवित्र आत्मा से विनती कीजिए कि मुझे प्रकाश दें। पहले दिन नहीं मिला तो उसका मतलब ये नहीं है कि अगले दिन नहीं मिलेगा। दो चार दिन रुकिए, दो चार दिन प्रभु पर आश्रय रखिए और तब प्रभु अपने आप आपको प्रकाश देने लगेंगे। और जब प्रभु आपको प्रकाश देने लगेंगे तब उसको अपनी डायरी में नोट करते चले जाइए। जब भी इस तरह का सुझाव मैं देता हूं तो एक आध व्यक्ति जरूर भीड़ में से निकल आता है जो कहता है कि शास्त्री सर, यदि इस तरह से मैं डायरी लेके बैठूं तो शायद पवित्र आत्मा से इतनी, इतना अधिक प्रकाश मिल जाएगा कि मैं नोट करने के बाद उसका उपयोग नहीं कर पाऊंगा, तो इसलिए मैं काहे को नोट करूं। मसीही समाज में एक से एक नालायक हैं जो प्रभु से प्रकाश, जो प्रकाश मिलता है और मिल सकता है, उसको नकारने के लिए एकदम से तैयार हैं और कल को रोते हैं कि वो मेरे साथ पढ़ता था, पता नहीं उसके संदेश को सुनने के लिए जनता क्यों टूटती है। हम दोनों साथ-साथ थे, वो तो मेरे बराबर इंटेलिजेंट नहीं था, लेकिन वो जब संदेश देता है तो भीड़ टूट पड़ती है। मैं संदेश देता हूं, जो दो चार लोग जो वहां थे वो भी भाग लेते हैं और सिर्फ जूम चलाने वाला बचता है और वो भी प्रभु से प्रार्थना कर रहा होता है कि हे प्रभु ये जरा बंद करे तो मैं जूम ऑफ करूं। अंतर यह है कि एक के पास देने के लिए बहुत कुछ है, दूसरे के पास नहीं है। इसलिए नहीं है कि पचास प्रकार के बहाने बनाकर वो अपने जीवन में आत्मिक अनुशासन से भागता है और फिर भागता है तो उसको प्रकाश नहीं मिलता है। इस कारण मेरे प्रिय माँ बाप, मेरे प्रिय बाइबल टीचर्स और जो लोग माँ बाप बनने जा रहे हैं, इवन उद्धार प्राप्त जो बच्चे यहाँ पर है उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं, मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, मेरे प्रिय बच्चे, प्रभु का वचन जब पढ़ो तो एक डायरी हमेशा साथ में रखना, एक पेन हमेशा साथ रखना। पवित्र आत्मा तुमको जो अगुवाई दे, यदि एक वाक्य में अगुवाई दे तो उस एक वाक्य को नोट कर लो, उसको नष्ट होने मत दो।
मैंने इसके पहले पिछले हफ़्ते उसका उदाहरण दिया था। मैंने पूछा था कि कोई है क्या यहाँ भाई या बहन जो कागज़ के एक पन्ने को बीस बार मोड़ के मुझे दिखाए? मैंने कहा था बीस बार मोड़ के दिखाए तो एक लाख रुपए का इनाम मैं उनको दे दूँगा। मुझे उम्मीद है कि आप में से किसी ना किसी ने तो मोड़ के देखा होगा और सफल हो गए हो गए। वैज्ञानिकों ने है, है क्या कोई क्लेम करने वाला?
नहीं हुए सर। कोई कोई नहीं हो पाया सर मैं तो बहुत ट्राई किया है।
अच्छा तुमने दो बार ट्राई किया। ओहो नहीं हो सकता है। वैज्ञानिकों ने ये देखा है कि आप बड़े से बड़ा कागज़ ले लीजिए, उसको जैसा मैंने बताया वैसे मोड़ेंगे, एक के ऊपर एक मोड़ेंगे, फ़ैन फोल्ड नहीं, एक के ऊपर एक मोड़ेंगे, तो इवन दस बार आप नहीं मोड़ सकते और बीस बार तो असंभव है। जानते हैं क्यों? इसको अंग्रेज़ी में क्यूमुलेटिव कहा जाता है। बैंक में हर महीने सौ रुपए जमा करते चले जाइए, चालीस साल के बाद जो है वो इतनी बड़ी राशि हो जाएगी कि आप की झक्की खुल जाएगी। उसको क्यूमुलेटिव डिपॉजिट बोलते हैं। हिंदी में उसको संचयी बोलते हैं। जैसे जैसे आप संचय करते चले जाएँगे वो मल्टीप्लाई होगा। मैंने पिछले दिनों शतरंज का उदाहरण दिया था। इसी तरह से एक वाक्य में परमेश्वर से जो प्रकाश मिलता है उसको हम नोट करते चले जाएँ तो जब हम जीवन में अपने पैरों पर खड़े हो जाएँगे तब तक वो इतना हो जाएगा, इतना हो जाएगा कि हम अपनी आत्मिक सेवा में उसका उपयोग कर सकेंगे। और फाइनली जब प्रभु हमको सेवा के लिए बुलाएँगे तब हमको इतना मैटर मिलेगा, इतना मैटर मिलेगा कि हम उसका उपयोग नहीं कर पाएँगे। फिर हो सकता है यहाँ कोई पूछे कि शास्त्री अंकल यदि उपयोग ही नहीं कर पाएँगे तो काहे को कलेक्ट करें? बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। हम जो है बुद्धि के विपरीत आर्ग्यूमेंट करने के लिए बहुत अच्छे हैं। यदि आप सौ कलेक्ट करते हैं और दस ही यूज़ कर पाते हैं तो कम से कम दस यूज़ कर लेते हैं। एक भी नहीं कलेक्ट करेंगे तो कितना यूज़ करेंगे? एक भी यूज़ नहीं करें, कर पाएँगे। तो इस कारण कौन ज़्यादा स्मार्ट है, कौन बुद्धिमान है, जो कलेक्ट करता है या जो नहीं करता है? जो कलेक्ट करने के बाद उसमें से थोड़ा ही यूज़ कर पाता है या जो कलेक्ट करता ही नहीं और कुछ यूज़ करने के लिए उसके पास है ही नहीं, वो बुद्धिमान है जो कलेक्ट करता है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि ये जो मैं आपको बता रहा हूँ यदि आपको ये बात समझ में आती है, अरे ये तो प्रभु के वचन से शास्त्री अंकल ने जो दो पद पढ़े हैं या तीन पढ़े हैं, इनको तो हमने पचासों या सैकड़ों बार पढ़ा है, लेकिन ये बातें क्यों हमारे मन में नहीं आई? शायद इसलिए कि आपको परमेश्वर ने जो प्रकाश दिया है उसको आपने नोट नहीं किया। जैसे ही प्रकाश देते हैं नोट करने की आदत डालिए, और मैं यकीन दिलाता हूं कि आज जो बातें मैं आपको बता रहा हूं इसी तरह से पवित्र आत्मा आपको प्रकाश देंगे। तो हम, मैं आज आपको ये बताना चाहता हूं कि जब आप बच्चों को आदम और हव्वा की कहानी बताएं तो उसमें जो नैतिक पाठ, जो आत्मिक पाठ छुपा हुआ है उसको किस तरह से बच्चों को सिखाएं। बच्चों को सिखाने के लिए ये पाठ मैं यहाँ जितने बड़े लोग बैठे हैं उनको सिखाना चाहता हूं, और एक बार वे लोग सीख जाएँगे तो वे लोग आराम से बच्चों को सिखा सकेंगे। इतना ही नहीं, आदम और हव्वा का जो चरित्र की जो चरित्र कहानी है उसमें जो पाठ छुपा हुआ है वो आप सब समझ जाएँगे, बच्चों को बता सकेंगे और ये भी देख सकेंगे कि पवित्र आत्मा परमेश्वर के वचन से किस तरह से प्रकाश देते हैं। इसके लिए मैं सबसे पहले उत्पत्ति की पुस्तक दूसरे अध्याय के नवें पद को पढ़ना चाहता हूं। उत्पत्ति दो के नौ में, उत्पत्ति दो के नौ में हम देखते हैं, और यहोवा परमेश्वर ने भूमि से सब तरह के वृक्ष जो देखने में मनोहर और जिनके फल खाने में अच्छे हैं उगाए, और वाटिका के बीच में जीवन के वृक्ष के फल को और भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष को भी लगाया। ये पद आप सौ बार पढ़ चुके होंगे, लेकिन कभी आपने सोचा है क्या कि यहां सिर्फ दो पेड़ की बात नहीं हो रही है? दो पेड़ जरूर थे, लेकिन बात सिर्फ दो पेड़ की नहीं हो रही है, बात हो रही है जीवन में चुनाव की। कैसे? सोलहवें पद को पढ़ेंगे, सोलह और सत्रह। सोलह और सत्रह में हम देखते हैं, तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को यह आज्ञा दी कि तू वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना रोक टोक खा सकते हो, पर भले या बुरे के ज्ञान का जो वृक्ष है उसका फल तुम कभी मत खाना, क्योंकि जिस दिन तुम उसका फल खाओ उसी दिन अवश्य मर जाओगे।
यहाँ परमेश्वर ने इस बात को स्पष्ट किया कि अदन की वाटिका में जितने फल हैं वो सब खा सकता है। आदम को आज्ञा दी कि तू वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, बिना किसी तरह के मनाही के खा सकता है। बस एक पेड़ को मना किया था। प्रभु के वचन में ये जो चरित्र कथा है ये खत्म हो गई क्या? नहीं। यदि प्रभु ने ये जो कहा उसको हम ध्यान से देखें, उत्पत्ति दूसरे अध्याय के 16 और 17 में को ध्यान से देखें तो हम इस बात को पहचानेंगे कि यहाँ पर सवाल फल खाने का नहीं था, सवाल चुनाव का था, तुम क्या चुनोगे। इन बातों को बताने से पहले परमेश्वर ने उस बगिया में खूब सारे फल बनाए जो बेहद आकर्षक थे, और उसके बाद मनुष्य से कहा कि तुम सारे फलों को खा सकते हो। यहाँ एक बात मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि सृष्टि के समय मनुष्य शाकाहारी था। जल प्रलय के बाद परमेश्वर ने मनुष्य को मांसाहार की आज्ञा दी। तब तक मनुष्य न केवल शाकाहारी था, बल्कि पाप करने से पहले मनुष्य सिर्फ फलाहारी था। उसके भोजन के लिए परमेश्वर ने सिर्फ फल रखे थे, तमाम तरह के फल रखे थे। और परमेश्वर ने कहा कि इस वाटिका में जितने फल है सब तुम खा सकते हो। मैं तो सोच सोच के हैरान होता हूँ कि क्या-क्या फल होंगे, क्योंकि मुझे तो फल बहुत पसंद है, ज्यादातर लोगों को फल बहुत पसंद है। लेकिन फाइनली एक पेड़ के फल को खाने के लिए मना किया, जो इस बात को बताता था कि एक तरफ परमेश्वर की अनुमति के वृक्ष हैं तो एक तरफ एक वर्जित वृक्ष है। दरअसल अदन की वाटिका में फल खाने के लिए उनके पास सिर्फ दो चॉइस थे, एक जिनको खाने की अनुमति है, एक जिसको खाने की अनुमति नहीं थी। इसके अलावा कोई तीसरा फल नहीं था कि इसको तो सिर्फ देखोगे, ना खाओगे ना कुछ करोगे, बस देखते रहो, ऐसा कुछ नहीं था। अदन की वाटिका में परमेश्वर ने मनुष्य के सामने सिर्फ दो चीजें रखी थी, इस या ये या वो, दोनों साथ-साथ नहीं चल सकते।
मुझे और आपको ऐसा लगता है कि हमारा जीवन बहुत जटिल है, कॉम्प्लिकेटेड है। ऐसा नहीं है। परमेश्वर ने जानबूझकर मनुष्य के लिए जो कुछ रखा है उसको सरल से सरल करके रखा है। उदाहरण के लिए, प्रभु यीशु को अपना उद्धारकर्ता मानो, तुम मुक्ति पाओगे। एक पापी उद्धार कैसे पा सकता है? बहुत ही सरल रास्ता परमेश्वर ने तैयार किया है। उस रास्ते के लिए जो कठिन काम है वो सब परमेश्वर ने स्वयं कर दिया और उसके बाद मनुष्य को बताया कि तुमको सिर्फ एक काम करना है, बाकी सब मैंने कर दिया है। तुमको क्या करना है? प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में मान लो, उद्धार तुम्हारा है। एकदम सरल मार्ग है। मनुष्य को यह सरल मार्ग मंजूर है क्या? उत्तर यह है कि मनुष्य को यह सरल मार्ग मंजूर नहीं है। जब हम प्रभु यीशु का ये शुभ संदेश दूसरों को सुनाते हैं तो कई लोग जानकर उसको उसका तिरस्कार कर देते हैं। मैं कभी नहीं भूल सकता, जब मैं बीएससी फर्स्ट ईयर में पढ़ता था तब एक युवा संन्यासी जिसका नाम रमेश था, वो मुझसे मिलने के लिए आया। तीन या चार दिन वो हमारे घर रहा, मेरे कमरे में। पूरा समय आत्मिक चर्चा में बिताते थे। संस्कृत मेरा सेकंड लैंग्वेज था, हिंदी फर्स्ट लैंग्वेज है, संस्कृत सेकंड लैंग्वेज है, इसलिए मैं संस्कृत नया नियम नियमित रूप से उपयोग करता था। ये जो युवा संन्यासी है यह संस्कृत जानता था और इसलिए हम संस्कृत का नया नियम खोल के बैठ के चर्चा करते थे। और फाइनली जब वो मुझे छोड़ के चला गया तब उसने मुझसे अनुरोध किया और वो संस्कृत का नया नियम अपने साथ ले गया। एक हफ्ते की हमारी जो चर्चा, एक हफ्ते, तीन, तीन या चार दिन, नॉट एक हफ्ता, तीन या चार दिन की हमारी जो चर्चा हुई, तीन या चार दिन हमारे साथ जो रहा, इन तीन चार दिनों में विश्वास करो तो तू और तेरा प्रभु यीशु पर विश्वास कर तो तू उद्धार पाएगा, तेरे साथ तेरा परिवार है तो वो भी यदि विश्वास करे तो वे लोग भी उद्धार पाएँगे। ये शुभ संदेश मैंने बहुत ही स्पष्टतया संन्यासी रमेश को बताया। संन्यासी रमेश ने इस बात को समझा क्या? समझा।
प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया क्या? नहीं किया। उसने उस संदेश का क्या किया? उसने उस संदेश को तिरस्कृत कर दिया। अनजाने तो नहीं किया? नहीं, अनजाने नहीं। उसने कहा, कोई और व्यक्ति मेरे पापों के लिए सूली पर सजा भुगते और उसके भुगतने के कारण मुझे इतने आसानी से मुक्ति मिल जाए, ऐसी मुक्ति मुझे नहीं चाहिए। मुझे वो मुक्ति चाहिए जिसके लिए मैं कठोर परिश्रम करूँ और अपने स्वयं के प्रयत्न से प्राप्त कर सकूँ। मनुष्य को परमेश्वर ने मनुष्य के लिए जो रास्ते रखे हैं, चाहे उद्धार का रास्ता हो या उद्धार के बाद का रास्ता हो, सरल से सरल बनाया, मनुष्य उसको जटिल से जटिल बनाना चाहता है। मुझे आज भी, मैं आज भी उस युवा को नहीं भूला, क्योंकि उद्धार क्या है इसको समझने के बाद उसने उसका तिरस्कार किया, अनजाने नहीं। इसका एक और उदाहरण है Roman Catholic church. Roman Catholic church के अनुसार उनके चर्च ने सात आचार नियुक्त किए हैं। व्यक्ति जब पैदा होता है तब पैदाइश से लेकर उसके मरने तक उसको इन सात आचारों में से होकर गुजरना पड़ेगा, उसके बिना उसको उद्धार नहीं मिल सकता। इन सात आचारों में होकर गुजरने के बावजूद उसकी आत्मा एक जगह जाके टिक जाती है जहाँ पर उसके नाते रिश्तेदार चर्च को पैसा देकर उसको पार लगाने की कोशिश करते हैं। जिस शाश्वत जीवन को परमेश्वर ने उद्धार के विश्वास के आधार पर मनुष्य के लिए प्रदान किया, एक सरल रास्ता खोला, उस सरल रास्ते को मनुष्य जटिल से जटिल बनाने की कोशिश करता है। आदम और हव्वा की जो चरित्र कथा है, ये हमको ये बात याद दिलाती है कि परमेश्वर ने मनुष्य के सामने कोई जटिल बात नहीं रखी है। उसको कहा, उसको ये बताया कि इस ब, इस बगिया के सारे फल खाओ, बेखटके खाओ, कोई टोक नहीं है। लेकिन जीवन, लेकिन भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष का फल मत खाना, वो तुमको मृत्यु प्रदान करेगा।
सिर्फ दो चॉइस थे, तीसरा कोई चॉइस नहीं था। और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, आदम और हव्वा की कहानी महज एक कपोल कल्पित कहानी नहीं है, एक चरित्र कथा है जो आज हमको याद दिलाती है कि मनुष्य की सृष्टि से लेकर आज तक मनुष्य के सामने सिर्फ दो चॉइस है, या तो वो भलाई चुने या बुराई चुने, या तो वो जीवन को चुने या मृत्यु को चुने। इसके बीच का कोई चुनाव नहीं है। तो ये जो चरित्र कथा है ये सिर्फ दो पेड़ की कथा नहीं है, ये दो मार्ग के बारे में या दो मार्ग की सच्चाई बताता है। एक बगिया के सारे वृक्षों के फल खाने से उसको शारीरिक जीवन मिलता था, जीवन का वृक्ष यदि वो खा लेता तो उसको शाश्वत जीवन मिल जाता। तो एक तरफ सारे पेड़ जीवन के वृक्ष, शारीरिक जीवन और शाश्वत जीवन के वृक्ष थे, तो दूसरी ओर शाश्वत मृत्यु का वृक्ष था। यदि वो जीवन के वृक्ष को चुनता तो उसको शाश्वत जीवन मिल जाता, यदि वो भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष को चुनता तो उसको शाश्वत मृत्यु मिलती। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो अदन की वाटिका में दो वृक्षों के बारे में जो चरित्र कथा मिलती है वो मनुष्य को उसके जीवन में उपलब्ध दो और सिर्फ दो चुनाव हैं, उन चुनावों के बारे में बताता है। या तो जीवन को चुनो या मृत्यु को चुनो। आधा जीवन और आधा मृत्यु जैसी कोई चीज इस दुनिया में नहीं है। आदम और हव्वा ने क्या चुना? हव्वा ने मृत्यु के वृक्ष को चुना। आदम ने क्या चुना? जो उसकी वाइफ ने किया एग्जैक्टली वही उसने किया। उसको क्या करना चाहिए था? जब उसने देखा कि मेरी पत्नी ने गलती की है तो वह आदम जो परमेश्वर से नियमित संगति में रहता था, उसे तुरंत प्रभु की दुहाई देनी थी कि हे प्रभु, इस स्त्री ने, मेरी पत्नी ने कैसी अनहोनी कर दी है, प्रभु अब इसका हल सिर्फ आप निकाल सकते हैं। उसने ऐसा चूज किया क्या? उसने जीवन को चुना क्या? नहीं, उसने भी मृत्यु को चुना।
अक्सर जब मैं यह बात कहता हूँ तो वही मैंने कहा था ना कि कुछ भी बोलो, एक ना एक नालायक होता है जो नालायकों जैसा प्रश्न पूछता है। तो जब मैं यहाँ तक पहुँचता हूँ तो एक आध तो निकल ही आता है जो कहता है कि लेकिन शास्त्री अंकल, सृष्टि के शुरू शुरू की ही तो बात है, वो लोग अज्ञान थे, अज्ञानी थे और इसलिए उनको नहीं मालूम था कि ऐसा करेंगे तो वैसा हो जाएगा। अच्छा, मान के चलिए कि हव्वा को नहीं मालूम था, ये गलत बात है, लेकिन मान के चलिए हव्वा को नहीं मालूम था। आदम इतना अज्ञानी था क्या? नहीं, आदम इतना बुद्धिमान था, इतना बुद्धिशाली था कि परमेश्वर ने अपने द्वारा सृष्टि किए हुए सारे जीव जंतुओं को परमेश्वर एक एक करके आदम आदम के पास लाए और आदम ने उसमें से सबको नाम दिया। ये अपने आप में एक असंभव बात है, सिर्फ एक अति बुद्धिशाली व्यक्ति ये काम कर सकता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज दुनिया में एक से एक बड़े वैज्ञानिक हैं। वे लोग जैसे एस्ट्रोनॉमी में जो लोग हैं, तारों को नाम देते हैं, तो एक को उत्तरी ध्रुव पे जो तारा है उसको एक नाम दिया गया, और भी तारों को नाम दिए, लेकिन फाइनली वैज्ञानिकों की स्थिति ये हो गई कि आजकल एक नया तारा दिखता है तो उसको नंबर दे देते हैं, नाम खत्म हो गया। लेकिन आ, आदम के साथ ऐसा नहीं हुआ। परमेश्वर ने जो असंख्य जानवर बनाए थे उनको परमेश्वर एक एक करके जब आदम के सामने लाए, तब तब आदम ने ना केवल उन जानवरों को पहचाना बल्कि उनको नाम दिया। तो यदि कोई ये दावा करता है कि शास्त्री अंकल वो तो अज्ञानी लोग थे, तो उस आर्ग्यूमेंट में कोई दम नहीं है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि जो ये आर्ग्यूमेंट ला रहा है या तो वो अज्ञानी है या जानबूझकर अपनी जिम्मेदारी से भागने की कोशिश कर रहा है। जो व्यक्ति दुनिया के सारे जानवरों को नाम दे सकता था, वो व्यक्ति ये भी तो सोच सकता था कि भाई हव्वा ने जो है ये कर दिया, सब कबाड़ा कर दिया, लेकिन सृष्टिकर्ता परमेश्वर के पास मैं अपनी याचना लेकर जाऊँगा तो जरूर परमेश्वर इसके लिए कोई रास्ता निकालेंगे। ऐसा उसने सोचा क्या? नहीं, नहीं। बुद्धिमान होते हुए भी उसकी मति मारी गई।
इसके साथ एक चीज और मैं याद दिलाना चाहता हूँ, यदि यहाँ पर कोई है जो ये आर्ग्यूमेंट लाना चाहता है, शास्त्री अंकल वो लोग अज्ञानी थे, तो एक मिनट, एक मिनट जरा सुने। हर दिन छांव के समय परमेश्वर आदम और हव्वा से बातचीत के लिए और संगति के लिए अदन में पधारते थे। छांव का समय सुबह भी हो सकता है, शाम भी हो सकता है, दोनों समय हो सकता है। परमेश्वर आदम हव्वा के पास बैठ के उनको चुटकुले सुनाते थे क्या? आलतू फालतू अर्थशून्य बातचीत करने के लिए परमेश्वर आते थे क्या? नहीं। परमेश्वर मनुष्यों के लिए संगति के लिए इसलिए आते थे जिससे कि आत्मिक ज्ञान मनुष्य को दे सकें। अय्यूब के मित्र जब अय्यूब के दुख में भागी होने के लिए आए तो कई दिन चुपचाप बैठे रहे। परमेश्वर मनुष्य, मनुष्य से संगति के लिए जब आते थे तब इस तरह से बस चुपचाप रहते थे क्या? नहीं। ये बात स्पष्ट है कि परमेश्वर मनुष्य से वार्तालाप करते थे। जब मनुष्य मनुष्य को परमेश्वर के वचन की शिक्षा देता है और उससे मनुष्य बुद्धिमान सुन के मनुष्य बुद्धिमान हो जाता है, तो जिस आदम और हव्वा को परमेश्वर ने अति बुद्धिमान बनाया था, वे लोग प्रतिदिन परमेश्वर के साथ संगति करके परमेश्वर के द्वारा किए गए वार्तालाप को सुनते थे, तो वे कतई मूर्ख नहीं थे, कतई अज्ञानी नहीं थे, पूर्ण रूप से ज्ञानी थे। लेकिन पूर्ण रूप से ज्ञानी होने के बावजूद उन्होंने जीवन के वृक्ष को छुआ क्या? वृक्षों को तो जो है उन्होंने डेफिनेटली हाथ लगाया था, क्योंकि जब से उनकी सृष्टि हुई थी तब से वे लोग भूखे तो नहीं रहे थे, और भूखे नहीं रहे तो इसका मतलब है कि फल तोड़ते थे। जीवन के वृक्ष का फल क्यों नहीं तोड़ा? आप कहेंगे फिर से वही आर्ग्यूमेंट कि हाथ नहीं पहुँचता होगा। ये महज मनुष्य को उल्लू बनाने के आर्ग्यूमेंट है। परमेश्वर ने स्वयं इस चरित्र कथा में आगे कहा है कि मनुष्य हाथ बढ़ा के जीवन के वृक्ष का फल तोड़ ना ले, तोड़ के खा ना ले, जिसका मतलब यह है कि वो फल मनुष्य की पहुँच के अंदर अंदर था। तो मनुष्य की पहुँच के अंदर अंदर जीवन का वृक्ष था, उसने क्यों नहीं खाया उसको? क्यों नहीं खाया? यह प्रश्न हमें अपने आप से सौ बार पूछना चाहिए, जिससे कि हम अपने बच्चों को इस विषय में स्पष्टता से शिक्षा दे सकें।
एक बात बताइए, आप एक होटल में जाएँ, एक तरफ महँगे महँगे पकवान हैं, लेकिन पैसा देना पड़ेगा, और आप होटल वाले से पूछें कि भैया एकदम से सस्ता कुछ है क्या, तो वो बोलता है कि हाँ है, वो जो महँगे हैं पाँच सौ रुपया पर प्लेट है, लेकिन वो सस्ते वाले जो है पाँच रुपया पर प्लेट है। आप उससे पूछेंगे कि पाँच सौ रुपया पर प्लेट और पाँच रुपये पर प्लेट में क्या फर्क है, तो वो कहेगा कि पाँच सौ रुपये प्लेट वाला वो एकदम तरोताजा है, पाँच रुपए प्लेट वाला खाना जो है वो सड़ा गला और उसमें कीड़े हैं, और उसको यदि आप खाएँ तो आपकी तबीयत भी बिगड़ सकती है, आप फूड पॉइजनिंग से मर भी सकते हैं। ये बताइए कौन मूर्ख होगा जो उस मुफ्त खाने को, पाँच सौ के सामने पाँच तो मुफ्त खाना ही है, कौन है जो उस मुफ्त खाने को खाएगा? कोई भी नहीं। ऐसा है क्या? एकदम से सुनने पे तो लगता है कि कोई नहीं खाएगा, लेकिन जब हम इस अध्ययन में आगे बढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि सिद्धांत में हम कहते हैं, सिद्धांत के स्तर पर हम कहते हैं हम नहीं खाएँगे, लेकिन व्यावहारिक जीवन में अच्छे भोजन के बदले हम जो निकृष्ट भोजन है, जो सड़ा गला है, जिसमें बास आ रही है, जिसमें कीड़े निकल रहे हैं, उस पर हम टूट पड़ते हैं, अच्छे भोजन की उपेक्षा करते हैं। जरा वेट करें, हम आगे देखेंगे। आपको मालूम है क्या, आपने ध्यान दिया है क्या कि उस जीवन के वृक्ष को चुनने के बदले मृत्यु के वृक्ष को चुनने के लिए हव्वा ने एक बहुत बढ़िया आर्ग्यूमेंट, एक बहुत बढ़िया कारण दिया। वो कारण हम उत्पत्ति तीसरे अध्याय के छठे पद में पढ़ते हैं। उत्पत्ति तीसरे अध्याय के छठे पद में हम पढ़ते हैं, जब स्त्री ने देखा कि उस वृक्ष का फल खाने में अच्छा और देखने में मन भाव है और बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य है, तब उसने उससे तोड़कर खाया, पति को भी दिया, उसने भी खाया। क्या सुपर आर्ग्यूमेंट है, खाने में अच्छा, देखने में मनभाऊ।
लेकिन जब हम इस प्रस्ताव को, स्त्री के इस प्रस्ताव को कि वाह वाह देखने में मजा आ गया, खाने में सुपर, पहली बात खाने से पहले तुमको कैसे मालूम कि खाने में सुपर है? पिछले दिनों हमारे सुपरमार्केट में एक नया फल आया था। मेरी आदत है हर नए फल को कम से कम एक बार चख के देखता हूं। खरीद लाया, काट के पहले पापा को दिया, पहले गौर के साथ पापा ने फल हटा के रख दिया। मुझे लगा कि शायद बुढ़ापे के कारण उनको पसंद ना आया हो। एक टुकड़ा वाइफ ने मुझे दिया, मैंने भी एक और खाया। उसके बाद मैंने वाइफ से कहा कि ये तुम्हारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है और ये सारा का सारा फल तुम ले लो। तो उसने कहा कि उसने भी एक और लिया। उसके बाद कहा कि घर में सबसे बीमार तो आप हैं, सारा फल आपको मुबारक हो। फल देखने से थोड़ी पता चलता है कि अच्छा होगा या बुरा होगा। वो फल हमने जो खरीदा था, एक एक कौर टेस्ट करने के बाद वैसा का वैसा ले जाके आंगन में पेड़ों के नीचे फेंक दिया। आप एक फल को देखकर कभी नहीं कह सकते कि वो फल खाने में अच्छा होगा। तो उस स्त्री का पहला आर्ग्यूमेंट था कि फल खाने में अच्छा है। अरे खाए बिना कैसे मालूम कि खाने में अच्छा है? देखने में मन भाव, हाँ ये हर व्यक्ति निर्णय कर सकता है कि फल जो है देखने में मनभाव है क्या। सड़े गले आम और अच्छे ताजे आम देखने से एकदम से पता चल जाता है कि जो अच्छे आम है वो मनभाऊ है। बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य तीन उसके आर्ग्यूमेंट थे। यहां मैं दूसरे अध्याय के नौवें पद से तुलना करके आपको एक चीज याद दिलाना चाहता हूं। दूसरे अध्याय के नौवें पद में हम पढ़ते हैं, यहोवा परमेश्वर ने भूमि से सब भांति के वृक्ष, सब भांति के वृक्ष जो देखने में मनोहर, स्त्री ने तो कहा कि देखने में मन भाव है, लेकिन परमेश्वर ने ऐसे फल बनाए थे जो मनोहर हैं, मन तो मन भाव से भी उत्तम है, और जिनके फल खाने में अच्छे हैं। सृष्टिकर्ता जानते हैं कि फल खाने में अच्छा है या बुरा है, देखने में मनोहर है या नहीं। तो स्त्री के जो दो आर्ग्यूमेंट्स थे, देखने में अच्छा है, खाने में अच्छा है। पहली बात, खाने में अच्छा है या नहीं वो नहीं जानती थी, और यदि मान के चलिए कि जाने जानती थी तो भी बगिया के सारे फलों का गुण यही था। तो ये जो जीवन और जो जो मरण का वृक्ष है, जो मृत्यु का वृक्ष है, उसके बारे में तो इस आर्ग्यूमेंट की कोई कीमत नहीं है। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हम अक्सर किसी काम को करना चाहते हैं तो उस कार्य को करने के लिए जो कारण हम सामने रखते हैं वो अर्थशून्य होता है, पूरी तरह से अर्थशून्य होता है। आदम और हव्वा के परीक्षा का, का जो चरित्र की जो चरित्र कथा है, आपने कभी सोचा क्या कि उसमें इतनी सारी सच्चाइयाँ छुपी हुई हैं? समाप्त नहीं हुआ, इस भाग का विश्लेषण समाप्त नहीं हुआ, अभी और भी बातें हम देखते हैं। तो उस स्त्री का जो आर्ग्यूमेंट था कि देखने में अच्छा है, बगिया में परमेश्वर ने देखने में एक से एक मनोहर फल लगाए थे, तो इसलिए ये यदि देखने में अच्छा है तो उसका मतलब ये नहीं कि इसको जरूर खाना है। खाने में अच्छा है, खाने में अच्छा कैसे पता चला? बस जबरदस्ती उसने कारण बना दिया कि खाने में अच्छा है। हाँ, तीसरा एक कारण उसने यहाँ जोड़ा, बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य है। सवाल यह है कि तुमको कैसे मालूम कि बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य है? खाके तो देखा नहीं है, खाए हुए किसी व्यक्ति से मुलाकात तो नहीं हुई है, तो तुमको कैसे मालूम कि बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य है? बस अपने आप एक कारण बना लिया, शैतान की बात सुन ली और अपने आप एक कारण बना लिया। हव्वा एक सामान्य स्त्री नहीं थी, आदि माता थी, इसलिए शरीर से हृष्ट पुष्ट थी, बुद्धिमती थी। एक बुद्धिमान पुरुष को पत्नी के रूप में, जीवन साथी के रूप में जब परमेश्वर ने दिया तो वो निश्चित रूप से बुद्धिमती होगी। मनुष्य जब दो लोगों को जोड़ता है तो कई बार अति बुद्धिशाली व्यक्ति को किसी बुद्धिहीन लड़की से जोड़ देते हैं और अति बुद्धिमती लड़की को किसी बंदर के साथ जोड़ देते हैं। मनुष्य जब जोड़ता है तब ऐसा होता है, लेकिन परमेश्वर ने जब उन दोनों को जोड़ा तो अति बुद्धिशाली अति स्वस्थ आदम जो 900 से ज्यादा साल लिया जिया था, उसको ऐसी पत्नी दी थी जो अति शक्तिशाली हो और अति बुद्धिमान हो। उसने ये जो कारण बताए, इनमें से कोई भी कारण अपने आप में सही नहीं था।
ये जो विश्लेषण है मैं यहाँ रोकने जा रहा हूँ। जब आप अपने बच्चों को आदम और हव्वा की चरित्र कथा सुनाएँ, तब उनके स्तर पर जो बात उनको समझानी है वो ये है कि बेटा, तुम्हारे दोस्त लोग पचास प्रकार के कारण तुमको सुझाएँगे, गलत काम करने के लिए पचास तरह के कारण तुमको सुझाएँगे, लेकिन याद रखना बेटा, किसी भी कारण को सुनकर वैसा का वैसा निगल मत जाना, जरा अच्छी तरह से उस कारण का विश्लेषण करना। बच्चा पूछेगा, डैड मॉम, विश्लेषण का क्या मतलब है? पहले से बच्चे को सही वोकैबुलरी दीजिए जिससे उसको मालूम हो जाए कि विश्लेषण का क्या मतलब है। उससे कहिए, बेटा विश्लेषण का मतलब है जांचना। पापा मम्मी, मैं तो जाँच नहीं पाऊँगा। तो उसको बताइए कि बेटा कोई बात नहीं है, पहले तुम अपनी बुद्धि से जांचो, और यदि अपनी बुद्धि से जांचने के बाद तुमको उत्तर ना समझ में आए तो मेरे पास आओ। आप डांटेंगे, हो सकता है मेरा दोस्त मुझे कोई गलत काम करने को कह रहा हो और जब मैं प्रश्न लेके आऊँगा आप डांटेंगे। यदि बच्चा इस तरह से आपको जवाब देता है तो उसका मतलब यह है कि उसके पालन पोषण में आपसे कहीं चूक हुई है। आपको तो बच्चे का पालन पोषण इस तरह से करना चाहिए कि बच्चा कोई भी बात आकर आपके सामने उगल सके, बिना डर के उगल सके। और जब बच्चा आकर आपके सामने बताए कि ऐसा कह रहा था, तब आप उसके शब्दों में विश्लेषण करके बताइए। एक उदाहरण, ये बच्चे का उदाहरण नहीं, थोड़े से बड़े बच्चे का उदाहरण है, लेकिन ये विषय को अच्छी तरह से बताता है। जब मैं बीएससी फर्स्ट ईयर में पढ़ता था तब यूनियन का इलेक्शन होता था हर साल। मैं जब फर्स्ट ईयर में पढ़ता था तब यूनियन के इलेक्शन में एक कैंडिडेट ने कहा कि कॉलेज में एक स्विमिंग पूल है जो कई सालों से बिना उपयोग के पड़ा हुआ है, मैं यदि प्रेसिडेंट हो जाऊँगा तो स्विमिंग पूल चालू करवा दूँगा, क्यों नहीं है इस कॉलेज में एक स्विमिंग पूल। मुझे बहुत अच्छा लगा। घर जाकर मैंने अपने एक चाचा, उनको ये बात बताई। तो चाचा ने पूछा, बेटा तुम कॉलेज में तैरने के लिए जाते हो या पढ़ाई करने के लिए जाते हो?
मेरी तो झक्की खुल गई, सारे जो है ज्ञान चक्षु खुल गए। मैंने कहा, मैं तो पढ़ाई के लिए जाता हूँ। तो उस व्यक्ति ने इलेक्शन में ये प्रॉमिस किया क्या कि इस साल किसी तरह की हड़ताल ना हो, मैं इसकी गारंटी लेता हूँ, क्योंकि हड़ताल से तो तुम्हारी पढ़ाई को बहुत नुकसान होता है। उसने ये गारंटी दी क्या कि इस साल हड़ताल नहीं होंगे? नहीं गारंटी दी। उसने ये प्रॉमिस किया क्या कि सारे प्रोफेसर अपना विषय जो है मन लगाकर पढ़ाएँगे, मैं इसकी गारंटी देता हूँ? नहीं। तो चाचा ने कहा कि भैया तुम जिस चीज़ के लिए कॉलेज जा रहे हो, उस चीज़ के लिए तो कोई प्रॉमिस नहीं कर रहा। और जिस चीज़ का, जिस चीज़ की तुम्हारे लिए कोई भी व्यावहारिक उपयोगिता नहीं है, उसके लिए प्रॉमिस कर रहा है और तुम मर रहे हो उसके पीछे। बाप रे, मेरे ज्ञान चक्षु ऐसे खुल गए, ऐसे खुल गए कि कुछ पूछिए मत। इस, ये मैंने कॉलेज लेवल का बताया है, स्कूल लेवल का प्रभु मदद करेंगे तो जैसे जैसे याद आएगा मैं उदाहरण बताता जाऊँगा, लेकिन ये मैं याद दिलाना चाहता हूँ। स्त्री ने जो आर्ग्यूमेंट दिए थे, देखने में अच्छा है, खाने में अच्छा है, ये किसी भी तरह से सही आर्ग्यूमेंट नहीं थे, बिल्कुल गलत आर्ग्यूमेंट थे। क्यों? देखने में सिर्फ़ ये फल अच्छा नहीं था, सारे फल अच्छे थे, मनोहर थे। खाने में तुम क्या जानो खा, खाने से पहले ही तुमने टेस्ट बता दिया, ऐसा कैसे हो सकता है? बस एक चीज़ बची है, बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य है, जहाँ से हम प्रभु ने मदद की तो अगले हफ़्ते पिकअप करेंगे। नोट किया क्या कि ये जो चरित्र कथा है इसमें कितनी सारी बातें छुपी हुई हैं और इनके द्वारा कितनी सारी बातें अपने बच्चों को बतानी है। अभी समाप्त नहीं हुआ है, प्रभु ने मदद की तो अगले हफ़्ते हम इसको पिकअप करेंगे। मेरे लिए प्रार्थना करें। आ, मेरे ट्यूमर के बारे में आप सबने सुना था, आप सबने प्रार्थना की, प्रभु ने मुझे बहुत तेज़ी से चंगाई दी। इस मंगलवार को मेरा अगला चेकअप है, प्रार्थना करें कि सब कुछ आ, अच्छा ही अच्छा निकले। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।